नमस्कार आउदोगी प्रशिच्छन संधानों के ब्यवसाइड अलक्टानित मकेने को दुसेगी पाठशर्या में अंग्विक वसंग सुरच्छात्म की क्युमों करने आपको प्रदान करूंगा आज मैं आपको सुरच्छात्म प्रदान के बारे में बताएंगे। सुरच्छात्म की पहला हमारा था फ्यूज। फ्यूज की क्या जरूर पड़ती है। फ्यूज की क्या और सकता है। वर्तमान समय में अलेक महत्मोंतार एलेक्रिकल सिस्टम का फ्यूर करके किये जाते सभी एलेक्रिकल सिस्टमों में प्रियूग विद्धुधारा का नियंत्रण करने के लिए ए नियत मांग से अधित मांग की बोड़ते प्राप्त होने पर विद्धुद परिपत को खराब होने से बचाने के लिए इनकी पुरच्छा करना आवस्यक होता है। यदि पुरच्छात्मक में फ्यूज लगा दिया जाए तो हमारे परिपत की पुरच्छा हो सकती है। इस फ्यूज की खूज सर्थ ठम 1890 में वैग्यानिक एडिशन ने गेती। ये फ्यूज नियत मांग से अधिक मांग की गोल्टेज प्राप्त होने पर परिपत को खराब होने से बचाता है। इसके बाद अनेक 19 से पुरच्छात्मक की उप्रूब का विगात हुआ। तैसे LTV है, TLCB है, कांकेक्टर है, रिले है। अब हम आपको फ्यूज की परिभासा बताएं। सामानत है, एक दात का छोटा सा टुकड़ा होता है, जो सरकित के स्रेडी क्रम्बे बुड़ा होता है। यदि सरकित में एक निश्चित मांग से ज्यादा करेंट फ्लो होता है, तब फ्यूज उजलकर सरकित को ब्रिक कर देता है। फ्यूज कहलाता है। अर्थात वा सुराच्छात्म की उच्च वैद्धितिक धारा के विरुद्ध कैविलों पता उप्तरणों की रच्छा के लिए वैद्धितिक परिपत के स्रेड़ी क्रम में लगाया जाता है, फ्यूज कहलाता है. अब हम आपको फ्यूज के भाग कितने होते हैं उसके बारे में बताएंगे। का आस्त्री भाग होता है, इसमें फ्यूज वायर लगाकर बेस में फिट के आ जाता है, इसे हम फ्यूज के पहते हैं। तीसरा है हमारा फ्यूज तार, फ्यूज के वर्गी करण के बारें बताएंगे। हमारे फ्यूज के प्रकार के होते हैं। पहला हम आपको बताएंगे, बोल्टेज के अनसार, अर्थार, एकार्टिंग टू बोल्टेज, बोल्टेज के अनसार, फ्यूज अमारे दो प्रकार के होते हैं। निम्न बोल्टेज फ्यूज, जैसे पुना फ्यूज अवयो बदलने और योगी फ्यूज बिखाई। अर्थात इंगलिस में इसे हम रिवायरेबल फ्यूज इनेट करते हैं। दूसरा हमारा होता है उच बोल्टे शूज, इसमें शूज बदले नहीं जा सकते हैं। अर्थात इंगलिस जिवायरेबल फ्यूज, दूसरा हम अब आपको धारा के अनसार शूज बताएंगे। यह भी हमारे दूप्रकार के निम्नधारा के फ्यूज और उच धारा के फ्यूज निम्न धारा के फ्यूज रुभापक्रास पकारत कि इसे गोला का रुट्स को ऐसाथरील का कि ViPad के है। तरक प्रकार कि अरिखा कैश्टेकशाइब है South полов कर्या इसको हम रिवारेगों पेज़ने हैं, तीसरा कार्फूस प्रकार काती है, अर्था काष्टेश चाइप ही, चौथा है HRC हूट, HRC हूट को हम हाई रिपोर्टिंग कैपासेटी हैं, अर्था उच विरारक छंपता वाज़ने हैं, नमबर चार हम वरगी करण में शूट अवयो अर्था एकरणी की मटीरियं, आफ शूट, इसमें हमारी फूट कार के बहुत कीज़ने ही, नमबर एक, नमबर गापर अलमेंट ईम जूट, नमबर 2 है हमारा अलzahl मेनीन ईलेमें ईलेमेंट नूद, हम बाएसद लेट अलाइप एलेमेंट इलेमेंट और इलेमेंट उच्ग आज हम आपको कांटेक्शन के आधार पर कई प्रकार के चुज़े होते हैं, इसमें हम आपको एक गोल शूज अठाथ, राउंड शूज के बारे में बाते हैं, ये कांच के बने होते हैं, इनकी आकरत बेहना कार होती है, इनका प्रयोग विद्दुत करणों में शूज के होती है और कांच के अंदर फ्यूज को लगा सकते हैं ये फ्यूज हमारे चार एंपियर तो एंपियर पांच एंपियर तस एंपियर तके आते हैं और इन फ्यूज्जों का प्रियोग हम कि एंवर्टर का त्रक्तिए होते हैं हैं दूसरा सुज हमारा आता है हम प्रथम भाग केंधा स्प्नदा है ऑरं बती भाग को हम दोनों भाग एक साथ मिलकर किट कैट कहलाते हैं इस दोनों भाग विद्दु रोजी पराथ स्पोर्सलीन से बने होते हैं इनकी वैदुतिक संथापक के विगर्ण जितरन बोड अत्वा की मिटर बोड पर लगाया जाते हैं गीए निद्यवार अत्वार अत्तव ओर्ड आधार के एक ओर टरमिनल के साथ इनफुट प्रेज कू जोडते हैं सथा धूसरी ओर टरमिनल के आउपकुट प्रेज रोजित करते हैं के दूनों टर्मिनलों के मत्युज आधार अत्तव लगाय जाता है फ्यूज वहक के दोनों टर्मिनलों के साथ यू आकार का एक संपर्थ सरा होता है जो फ्यूज के आधार टर्मिनलों के साथ तमानीदार संपर्थों से मजबूती से लगाया जाता है इटकाएट का फ्यूज और तमाल समय में घरेली तथा विद्धूज सक्टिक या फैक्टियों में यो अच्टिक होता है। इटकाएट फ्यूज इकाई में फ्यूज तार को बदलने के लिए मुझ्ध स्विच आफ करने के आवस्द नहीं पड़ती है। तठा इस फ्यूज में जो element हमारा लगता है वो तिन देंसे अशकर का पहार का होता है। अब हम इस भ्यूज लगाने के, हम इस फ्यूज के लगाने के क्या लाब है। ये फ्यूज पहला हमारा लाब यह होता है इससे साधवानी पूर्वा स्विच आन की इस्तित में ही निकाला हुआ लगाया जाता है दूसरा फ्यूज इलेमेंट अठा फ्यूज ता को बदलने में लागत काष्ट जो है बहुत ही कम आती है इसरा इनकी संद्चना बहुत ही साधारान प्रकार से होती है और ये अन्नी फ्यूजों के पेच्छा कम कीमत के आती है और अगला पॉइंट है कि पिघले हुए फ्यूज का इस्थानांत्रन करने के बाद पुना इसे काम में लाया जा सकता है और इसकी एक हान यह है इस टाइब के फ्यूज ब्रेकिंग केपसिटी कम होती ही पताई ही हाई फाल्ट के पिजिए योग नहीं किया जा सकता है हम हम आपको अगला फ्यूज हम बताएंगे उच्च विदारक खंता वाले फ्यूज परथा हाई रिपोर्टिंग केपसिटी परथा एचारसी फ्यूज इन एचारसी फ्यूज की उच्च विदारक खंता चांचट केजिसे 500 वोल्ट एम्डियर तक होती है इसलिए इंगे हम उच्च विदारक खंता वाले फ्यूज कहते हैं इनकी मुख्य विशेष्टा यह है कि ये 60 सरकित फार्ट होता है तो इसके अंतरगत एक निश्ची समय तक उच्च तंग विद्धारा प्रवा की खंता रखते हैं इस प्रकार के परिकत में विद्धारा का मान शून हो जाता है और इसका कांट्यक्षन के साथ इसका वाय आवरण बेलनाकार नली विद्धत रोधी पदार्थ का चत्वा को उच्चनिर् टाइट से बनाये जाते हैं इसे फ्यूज इलेमेंट चांदी के अतार का प्रयोग होता है पता विद्धत रोधी नली के दोनों शिरूपर पीतल की तूटी से पूंडता एयर टाइट अर्थाथ वाय वह भी चील बंद होते हैं इसकी तूटियों के द्वारा ही नली के धी इसकी का फ्यूज इलेमेंट में जोड़ा रहता है एकारसी फ्यूज के लाव क्या है मारे इसकी आपरेशन स्पीद बहुत ही हाई होती है इसकी मेंटेनेंस की आवसक्ता नहीं पड़ती है और यह विश्वसनी वा पुरच्छात्मत हैं यह फ्यूज की दोशों से आट प्रश्वस्ति आपको कार्टी छूज के बारे में बताएंगे कार्टी छूज क्या होती है इस फ्यूज की समझना कम वैले कार्टी छूज अथा कार्टी छूज की समानी होती है इस फ्यूज कि इस दिजाइन में हम बदलाओ करके पुच दिस्टम के लिए उसमें दो फ्यूज कारौन को समांतर coin में लगा कर जिसमें एक कम पत्रोद का अरधा प्रिकत की धारा को बहन करेगा और हाज इस्तित में कम प्रित्रोद वारा तार बिचल जाएगा तर्था उच्छ प्रित्रोद वाला का परिकत की धारा को एक समय के लिए पंट्रोल करेगा कुछ समय बाद उच्छ प्रित्रोद का अतार भी जलकर तर्थित को बंद कर देगा उच्छ वोल्टेड कार्टीज की फ्यूज 35 किलो वोल्ट से संटावी 87 वरंपिया सक्टी डेकिश की संता के लिए व्योग के जाते हैं अब हम आपको एक अगला फ्यूज बताएंगे लिक्यूड फ्यूज इस फ्यूज के अंदर कार्गन टिक्ट्रा लूराइट का रोल व्योग में ला जाता है इन फ्यूजों को बहुत अधिक रेंज अरथा उच बोलते सिस्टम में लेवोग किया जाता है इन फ्यूजों को परिपत में 100 एंपियर पर एक 302 के वी के लिए तथा एक 165 परिपत में लेया जाता है इस फ्यूज में एक गलास चूब होता है कि जिसके अंदर कारबन टेक्टा क्लोराइड का जोल भरा रहता है इस टूब के दोनों सिरोपक पीतल की कैप दोरा सील्ड होती है फ्यूस तार का एक सिरा सील्ड होता है दूसरा सिरा फासफर ब्रॉंज इस्पिरियन इस्प्रिंग दोरा रहता है जैसे ही परिपत के अंदर विद्धु धारा का माल अधिक होता है, अधिक होता है, उसी जले हुए फ्यूस्तार को अपरी तरह फिंच लेती है, जिसकार आर्थ पुरंद भुद्याती है, अब अगला हम आपको एक D-type कार्टी फ्यूस को बागता है, कार्टी फ्यूस का ही प्रकार है, D-type कार्टी फ्यूस पूर्ण रूट से बंद प्रकार का होता है, इसके एक सीजे पर गोल इसूलेटिव टूब कल्प आकार का कंटेनर बना होता है, इस दोनों और से सील किया जाता है, इस फ्यूज के साइड में अधिक हलका सा काधश लग और यह जब शूज उड़ता है, तो इसमें लगा काधर खट जाता है, इस फ्यूज के मुक्ता निम्न भावों को ही, फ्यूज कैब होता है, फ्यूज कार्टी होता है, फ्यूज कार्टी होता है, और फ्यूज बेश होता है, जब ओवर्लोड होकर फ्यूज गरम होकर इधन कर तूट जाता है तो फ्यूज के आज पास रखता पाउडर स्वार्किंग को होता है ये फ्यूज का व्यूज को ब्रिक असाद विच्छेदन करने हैं आवस्टिक धारा को हम फ्यूज रेटिंग को हम our एक सो पत्चिस प्रस्ट यह हम इससे हम किसी भी फ्यूट की रेटिंग निकाल सकते हैं अब हम आपको एंसीवी के वारे में हम आपको बताएंगे यह एक सुरच्छात में किसी है जो परिपत को ओर लोड होने पर या साथ सर्किट होने से सुरच्छा प्रदाम करती है यह सी ग्रही परिपत को सपलाई से बिच्छेदित कर देती है कि एंसीवी का कोई भार मरमत योगिन ही होता है अतहां खराब होने पर इसे बदलना ही पड़ता है अतहां यह एंसीवी हमारी दू पूल तीन पूल चार पूल आइसोलेटर यह उचल काले रंकिनाव यह यह लाल रंकिनाव आप प्रियोग की जाते हैं अब हम आपसे एंसीवी के अंदर हमारे कई लगाई जाती है यह हमारी फीगर में हम आप देख सकते हैं पहला है सप्लाई टर्मिनल सप्लाई टर्मिनल अर्थाथ इसमें दो टर्मिनल होते हैं सप्लाई एक इनकुट टर्मिनल होता है और यह आउट टर्मिनल होता है सप्लाई हम हमेशा इनकुट टर्मिनल को दी जाती है इसमें हम दी आइनेजेशन के कारण हम आर्क बनती है यह हमारे आर्क की चेंवर का अब आती है बाड़ी बाड़ी चंसीवी की बाड़ी प्लास्टिक बनी होती है अधिक बोल्टिज आने पर यह जल जाती है अगला यह पॉंट है हमारा मैगनेटिक इलिमेंट मैगनेटिक इलेमेंट होता है यह चुमबकी धर्मल प्रक्रिया के आधार पर से एलिमेंट कारी करता है कि आप रेटिंग नाप आप रेटिंग नाप नीचे कर देते हैं कि और है अपरेटिंग मेकनिज्म के अंदर का बाग होता है इससे हम जब कोई चाप R adjust होता है तो हमारे आपरेंटी मेगेन खरता है एक अई ए। फिक्स कानटेक्टिंट हमारे मेंकानक fix बना रहते हैं वह नहीं है हमारी ही कि लंगिजर है कि यह सब हटते रहते हैं इस एक पत्य हमारी हिए तो एक पत्ति हमारी कंगरम होती ही एक ज्यादा गरम हो इससे पत्ति हमारी मुड जाती है और इससे हमारी जो है दुधाती पत्ती असाथ बाई-मेटैलिक स्टिप मुड़ जाती है इससे हमारा MTB स्टिप कर जाती है और लोड टर्मिनल अर्था आउट्पुट को हम लोड टर्मिनल देते हैं अब हम बताएंगे यह MTB के प्रकार MTB हमारे कितने प्रकार जम्सेटी को पावर सप्लाई के आधा सब इड़ो प्रकार के सब्सक्राइब एक उसी हमारी सिंगल फिरिक MTB दूसरी है फिरिफेजम्सेटी इस प्रकार सिंगल के इस प्रकार के MTB में सिंगल धरा सप्लाई यह दूप परिपट अलोग किया जाता है यह हमारी दो प्रकार के होती है एक होती है सिंगल पॉलियम से भी दूसरी होती है तूप उस प्रकार की सर्कीट ब्रेकर परपट को और लोड अटवा साथ सर्कीट से बचाने के लिए दूसरा है तूप गया लेंगते हैं यह सर्कीट को पुरच्छा करते हैं आरे सिंगल खर और वृता है और कि सिंगल को संद्री कहते हैं, दूसरा है टूपोल म्सेडी, टूपोल एंकीबी में तूजों के पेच्छा अधिक रच्छन संद्रा होते हैं, तथा इन्हें बदलना आसान होता है, ये एंकीबी की दिजाइन को माडूली डिजाइन कहते हैं, जिसके काहट इंकातियों गुहिन संयोजनों में जा जाता है इसके स्वीचिंग और रच्छन के लूटल दोनों से प्रभावित होते हैं ये परिपद दोसो चालीस बोल्ट की पावर सप्लाई प्रान करते हैं दूसरी हमारी सब्सक्राइब दोसरा होता है तो सब्सक्राइब के बारे बताएंगे उसका उच्छ भार के उपसाधनों को परिपत से नहीं जोड़ सकता है तो इसमें एक निश्चित धारामान की अंचीबी लगी होती है तक उच भार के उपसाधन पूरूग होने से एंचीबी किप कर जाएगी जिससे हमारे ज्यादा भार के ताधन नहीं चलते हैं चोटे मतानों में 10 एंपियर से 16 एंपियर के एंचीबी प्रूटी जाती है इसमें चार पोल होते हैं इसके लिए एक पोल निटल टार के कनेक्शन के लिए प्रूप होता है से इस तीन पोल फेसतार से जोड़े जाते हैं निटल के एवल एक पाइसलोटिंग पोल होता है इसमें रच्छर के लिए के वाद तीन फेस ही प्रियोग होते हैं अब हम सब्सक्राइब के लगाने से क्या नाव होता हैं सब्सक्राइब को आसानी से धूर सकते हैं सब्सक्राइब का इस्तेमाल फ्यूज के पेच्छा जादा सुरच्छित होता है मुऐ ए मृजब के कि अपूर्ट को आपर्ट को हम जल्दी भाव कर सकते हैं यहां पे फॉल्ट आती है डिए बसक्राइब में ओर लोड या सार्फ सर्क्राइब कर जाती गिर जाती है और हम उस विसे आया तॉम्हाहिज करे हमारी फ्यूज के पेच्छा तेजी से कार करते हैं जबकि यह सुझा हमारे फ्यूज में नहीं होती है और पांचमा पॉइंट है एंसीवी के टिप हो जाने के बाद कुना हम आन कर सकते हैं लेकिन फ्यूज को अगर जल जाता है तो उसको हम दुबारा बदलना ही पड़ता है हमारी अंटीवी के परियोग कहां पें हम लोक कर सकते हैं मेरी अंती परिपत के लिए प्रिवब करना है तो नीले रंगी नावाली एंस निम्स योग करते हैं इसारा है DC motor या DC परिकत के लिए काले रंग की नावाली MCV का यो करते हैं आइसोलेटर के लिए हम लाल रंग की नावाली यो करते हैं अब माद को MCV क्या विश्चता है होती है करने में यह कुछ विश्चताय होती है इसको ध्याम करकर MCV लोग करते हैं हमारी यह दो सो चालिस बोल्ट से चार्तों पंद्रा बोल्ट के सी सथा पचास हर्थ प्रकंसी पर करते हैं तो अमस्यवी मरी कहीं रेटीं में पाहि जाती है जोसे 05., 05.3., 4, 5, 10 16, 36 अमपीर तर बुब नोप पाहिए जाती है MCV हमारी पोलों के आज़ार पर तीन प्रकार्टी होती है जिंवल को लो टी है वूर हो बहार पर देखा जाए तों सीवी हमरी में पीर सीजीों और स्पॉ्सूर Hers Pokh प्रत्रोधक भार के साथ सर्कुट रच्छा के लिए जाती है और जो जी सीरीज होती है वो यंदि आ परिवर्तनी भार के साथ सर्कुट की रच्छा के लिए बना जाती है अधिसी सीवी जो है वो हमारी जो विए ब्रेकिंग चंका है वो नौ किलो एंपरियर चप्रियों है और जो मकेनिकल जीवनकाल वह एक लागा प्रियों का वह पचास अपरेशंस होते हैं इस प्रकार हमें आपको फ्यूज और 9 बेदा में हमारी क्रुछाद में क्लिल हमएं आंचक्व होता है झुक किम और हम प्रकार होते हैं कि वर्वी कुशाया वद्राइक पाता सकते हैंそして प्रचना के बाद आधार प्रवार करते हैं उसी प्रकार हमने MCV के बारे में बताया MCV का कैसे होता है MCV के प्रकार कितने प्रकार के MCV होती है उसके हम बताया और MCV लगाने से हमें क्या लाब हैं और MCV का हमें किस प्रकार उप्योग करना चाहिए और MCV की क्या विश्यक्ता है उसके बारे में बताया ये सारा माटीरियल हमने भारत इसके डाठ जियोई डाठे से लिया है आज मैं सुरच्छात्मत मिप्तियों का प्रशिक्छन प्रदान किया आज सा है कि ये प्रशिक्छन भवी सहेत मतदगार होगा धन्यवाद कि क्यों ऑपके अज दिया है आज मैं सुर्चात्मत मिप्ता है